हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Dinesh, मैं एक लैपटॉप टेक्नीशियन हूँ। आप मुझे Laptop Repairing एवं Laptop Repairing की ट्रेनिंग के लिए कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा कांटेक्ट नंबर है double eight double zero four two eight zero double one. साथ ही साथ ट्रेनिंग से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं W W W dot master Dinesh dot com. ये हमारी वेबसाइट है। इस पर ट्रेनिंग से रिलेटेड आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। जैसे होम पे आप जब ही क्लिक करते हैं, ट्रेनिंग के तीनों ही मोड्स यहाँ पर video course, Zoom classes and offline regular classes तीनों आपको मिल जाते हैं। साथ ही साथ complete course card level plus chip level के लिए भी इंफॉर्मेशन मिल जाती है। एवं अभी मोस्ट अवेटिंग कोर्स भी, यानी कि जिसका काफ़ी टाइम से इंतज़ार किया जा रहा था, वो कोर्स भी स्टार्ट कर रहे हैं हम। MacBook laptop repairing training basic course होगा जो कि पंद्रह जनवरी से स्टार्ट होगा। सो एडमिशन्स स्टार्ट हो चुके हैं। जिस भी व्यक्ति को क्लासेस करना है फटाफट मेरे को व्हाट्सएप करें या डायरेक्ट मुझे कॉल करें और अपना सीट रिजर्व कराएं। वन मोर थिंग कि ये क्लास ओनली ऑनलाइन होगी, ठीक है, ऑनलाइन होगी और इसका फीस है एट्टी थाउजेंड रुपीज़। जिस व्यक्ति को भी मैकबुक से रिलेटेड ट्रेनिंग लेना है फटाफट अपना एनरोलमेंट कराएं। साथ ही साथ इसी वीडियो में एक केस स्टडी भी मैं आपके साथ डिस्क्लोज करना चाहूँगा। One of the most common problems भी है और इंटरेस्टिंग भी है। हमने पूर्ण रूप से ये दो मदरबोर्ड्स है, दोनों में ही लगभग सेम प्रॉब्लम थी, लेकिन दोनों को ही रिजॉल्व किया गया है अलग अलग तरीके से। इसको इसमें पहले तो ये डेड थे, फिर ऑन किया गया, उसके बाद देखा गया कि कैप्स लॉक पे डिस्प्ले आ रहा है लेकिन स्क्रीन पे डिस्प्ले नहीं आ रहा है। सो, ये backlight से रिलेटेड इंफॉर्मेशन हो जाती है, मतलब प्रॉब्लम्स आ जाती है, स्क्रीन पे डिस्प्ले ना आना, लाइट ना आना, डेटा इंफॉर्मेशन, जबकि इसमें कई बार डिम डिस्प्ले भी आपको शो नहीं करता है। कैप्स लॉक पे ऑन ऑफ हो गया, डी एस ओ पे आपका स्क्रीन शो करेगा लेकिन स्क्रीन पे डिस्प्ले नहीं आता है। सो, स्क्रीन की backlight और किस तरीके से enable करते हैं उससे रिलेटेड कंप्लीट हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। सो, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। जनरली ये आपका इसका ई डी पी कनेक्टर होता है, इस पे जब ही आप कनेक्ट करते हैं, ठीक है, तो यहाँ से एक सिग्नल जनरेट होकर के आपके पी सी एच को जाता है या प्रोसेसर को बोल सकते हैं। देखिए जैसे ये इसका सिग्नल्स हैं, अगर हम बात करते हैं यहाँ पे ये बहुत ही तीन इंपॉर्टेंट सिग्नल है, E D P backlight P W M, E D P E D P backlight enable और E D P panel power enable. लेकिन ये तभी enable हो पाता है, ये तीनों ही सिग्नल आउट तभी होता है जब इस पे सिग्नल आता है E D P S D P का, ठीक है। यहाँ D P I N T S D P करके सिग्नल्स आप देख पा रहे हैं। अगर जब ये इन यहाँ पे आएगा तभी आपको ये तीनों सिग्नल्स जनरेट होते हैं, ठीक है। ये तीनों सिग्नल्स अगर जनरेट होंगे तो तीन बोल्ट backlight, पांच बोल्ट backlight एवं बूस्ट लाइन एक्टिवेट हो पाएगी और स्क्रीन पे डिस्प्ले आ पाता है। देखिए अब कई कंडीशंस होते हैं, कई बार तो ये सिग्नल्स ही नहीं आ पा रहा होता है। अगर ये नहीं आ रहा होता तब तो काफ़ी मुश्किल है। अगर ये आ रहा है, कुछ प्रॉब्लम्स है इनसे रिलेटेड, तब तो उसको कम बाईपास करना पड़ता है। इस यहाँ पर हमने टोटली जो SOC है उसको बाईपास कर दिया है। ये तीनों ही सिग्नल के enable सिग्नल, ये तीनों ही enable सिग्नल है, इसको बाईपास कर दिया। अगर ये सिग्नल नहीं भी आता है तो भी इसको बाईपास कैसे करते हैं, ये सारी चीजें हम देखेंगे। यानी कि backlight के जो कंट्रोलिंग सिस्टम है वो SOC से फ्री करवा दिया, टोटली SOC को बाईपास कर दिया backlight की सर्किट के लिए। वो किस प्रकार से हमने किया है, देखिए दो मेरे पास मदरबोर्ड्स हैं, मैं दोनों पे ही दिखाना चाहूंगा। पहले अगर आप यहाँ पे बात करें, देखिए E D P I D P ये कहाँ से आता है, इस सिग्नल्स के बारे में बात करें तो ये आपका स्क्रीन कनेक्टर से, ये देखिए यहाँ पर आ रहा है। स्टार्टिंग में टू पॉइंट फोर वोल्ट होता है, फिर ये थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट में कन्वर्ट हो जाता है और ये आपको दिखेगा पिन नंबर नौ से, ठीक है। और अगर आप ये चेक करेंगे, देखिए यहाँ पिन नंबर नौ से ऐसे जीरो ओम का रजिस्टर लगा हुआ है, यहाँ पे जीरो ओम का रजिस्टर यहाँ आया और यहाँ से होते हुए ये D P I N T internal S D P का लिखा हुआ है, यहाँ पे गया ये सिग्नल और ये जा रहा है SOC को। ये SOC को मिलते ही E D P section enable होगा और E D P के लिए जो इम्पोर्टेंट सिग्नल्स हैं वो तीनों सिग्नल्स ही जनरली जनरेट होने लगते। दो सिग्नल्स तो यहीं पे हैं, अगर आप वापस देखते हैं क्या enable सिग्नल है, देखिए backlight का P W M, backlight enable और पैनल enable, ये तीनों ही enable सिग्नल है, ये जनरेट होते हैं। ये तभी जनरेट होगा, एक बार फिर बताना पाऊंगा चाहूंगा, जब ये इनपुट सिग्नल आएगा। ये इनपुट सिग्नल आता कहाँ से है? स्क्रीन कनेक्टर से। कहाँ से आता है? Screen connector. अगर आप देख पा रहे हैं पिन नंबर नौ, देखें पिन नंबर नौ से ये कनेक्टेड है। और यहाँ पे एक आईसी लगी है जो कि कई बार नहीं लगी होती, मदरबोर्ड पे ये आईसी नहीं लगी होती है। दो केसेस है हमारे पास। एक मदरबोर्ड ऐसा है जिसमें ये सिग्नल यहाँ पे थ्री पॉइंट थ्री यानी स्टार्टिंग में टू पॉइंट फोर, बाद में बूस्ट अप होकर थ्री पॉइंट थ्री में जन कन्वर्ट हो जाता है। एक में ये आ रहा था तब भी नो डिस्प्ले था और एक में ये सिग्नल नहीं आ रहा था तब हमने किस तरीके से किया है। देखिए ये पहला मदरबोर्ड है, ठीक है। देखिए दो मदरबोर्ड है, बिल्कुल ये आप देख पा रहे होंगे। हाँ, ये वो मदरबोर्ड था। यहाँ पे अगर आप ये रजिस्टर चेक करें, ये वाला रजिस्टर तिरासी चालीस, यहाँ जो ये रजिस्टर है ये तिरालीस तिरासी चालीस है। अगर बोर्ड व्यूअर में हम दिखाना चाहेंगे, ठीक है, पहले क्या करते हैं, चेक करते हैं इस तिरासी चालीस पे वोल्टेज आ रहा है कि नहीं आ रहा है। सबसे पहले यहाँ चेक किया जाता है तिरासी चालीस, इस पे स्टार्टिंग में टू पॉइंट फोर फिर थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट में कन्वर्ट हो जाएगी। ये वोल्टेज आएगा तब तो अच्छी बात है कि ये वोल्टेज आते ही ये जाएगा SOC का और वहां से enable enable सिग्नल आना चाहिए। अगर यहाँ पे वोल्टेज अवेलेबल है तो एक पे वोल्टेज आ रही थी, छः पे वोल्टेज आ रही थी, दो और पाँच पे नहीं आ रही थी। तेरह तेरह दिख रहा है, ये पंद्रह ये अलग जगह से है। तो हमने क्या किया, सीधे सीधे एक को सात से और छः को तीन से, क्या किया, एक को सात से और छः को तीन से देखिए जंपर मार दिया। यहाँ पे दिख रहा है ये पिन नंबर एक है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ठीक है। तो यहाँ पे हमने एक को आ, एक को सात से और तीन को छः से जंपर मार दिया। तो ये क्या होगा, यहाँ से enable सिग्नल जनरेट हो जाएगा। ये E D P panel P S R enable और E D P panel power on P S R enable लिखा है। ये तीन वोल्ट और पांच वोल्ट, जैसे टीकॉन स्विच लिखा है थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट, इनकी enable सिग्नल है देखिए यहाँ पे। तो ये three point three volt convert हो जाएगी इसमें ई डी पी के लिए, और यहाँ पे नीचे ये पांच वोल्ट कन्वर्ट हो जाएगी। यहाँ पे भी देखिए ये enable है और ये पांच वोल्ट, ये तीन वोल्ट और पांच वोल्ट का conversion three point three volt है एस जीरो, इसका ई डी पी में कन्वर्जन होना जरूरी है। इन दोनों का enable सिग्नल के लिए SOC से ये सिग्नल और ये सिग्नल आना जरूरी है। ये ये L C D P S R enable देखिए ये कहाँ से आ रहा है, इसको एक बार देखना चाहेंगे। इसको हमने छोड़ ही दिया, इसको क्या कर दिया एकदम से बिल्कुल हमने छोड़ दिया। ये यहाँ पे कनेक्टेड है, यहाँ से आउट हो रहा है, ये भी देखिए आउटपुट है, ये भी क्या है, SOC ही है। ये यहाँ पे वोल्टेज आ रहा है, यहाँ पे वोल्टेज आ रहा है। तो हमने क्या किया, इस बोर्ड में पिन नंबर एक को सात से, पिन नंबर छः को तीन से बाईपास कर दिया। ये यहाँ पे enable, ये दोनों पे वोल्टेज मिलते ही सीधे सीधे तीन वोल्ट और पाँच वोल्ट की वोल्टेज क्या हो जाएगी, पार हो जाएगी। ये पाँच वोल्ट अगर ये तीनों स्क्रीन पे देखिए ये पाँच वोल्ट कॉइल के थ्रू मिलेंगे और इसका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो गई, मात्र इतना। इवन कई बार एक चीज़ और है, अगर ये बारह वोल्ट नहीं जा पा रही, पास करा पा रही होती है, तो इस वाले बारह वोल्ट ये आपका कहाँ मिलेगा, आ, इसको भी हमने क्या कर दिया है, डायरेक्ट ही कर दिया है। जनरली ये देखिए इस साइड होगा, यहाँ पे ये आईसी होती है क्यू क्यू सतहत्तर से, क्यू सतहत्तर से, क्यू सतहत्तर से, क्या है ये सतहत्तर से, हाँ, इसकी इनपुट ये बारह वोल्ट बूस्ट होकर के अड़तीस से चालीस वोल्ट में कन्वर्ट होती है। इसकी enable यहाँ पे भी आपका enable देखिए यही पे है, P S R enable, E D P backlight, P S R enable. अगर ये enable सिग्नल यहाँ पे जो ही हम उसको डायरेक्ट करेंगे लॉजिक गेट, यहाँ पे enable सिग्नल्स भी आ जाएगा। अगर यहाँ enable आ रहा है फिर भी ये कन्वर्ट नहीं हो रही तो कई बार इसको डायरेक्ट कर सकते हैं आप, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जनरली जब ये enable आने लगेगी तो ये इसको डायरेक्ट करने की जरूरत नहीं है, पर हमने पहले ही कर दिया था तो इसको हमने हटाया नहीं है। तो देखिए इस बोर्ड में हमने क्या बाईपास किया। इस बोर्ड में हमारा सबसे मेन चीज है स्क्रीन कनेक्टर से, जो था स्क्रीन कनेक्टर से वोल्टेज आ रही थी, जो यहाँ पे आता है voltage D P I N T S D P, यहाँ पे टू पॉइंट फोर या थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट अगर आ रही है ये इस वाले पोर्शंस पे, देखिए ये है तिरासी चालीस, आर तिरासी चालीस, आर तिरासी चालीस। देखिए अगर यहाँ पे इसको चेक करिए, यहाँ पे वोल्टेज आ रही है और ये वोल्टेज नहीं आ रही है, ठीक है। जनरली यहाँ पे अगर वोल्टेज आएगा तो ये दोनों वोल्टेज कम से कम मिलती ही मिलती है, एक और छह पे मिलती है, तो एक को सात से छह को तीन से हम क्या कर देंगे, बाईपास कर देंगे, तो ये काम हो गया। अगर देखिए इसमें इतना ही किया है और हमारा काम सॉल्व हो गया। देखिए इस बोर्ड में इतना किया है, दो जंपर यहाँ पे मार दिए, बाईपास कर दिया, और ये चीज एक तीसरा यहाँ पे किया, इसकी जरूरत हालांकि नहीं है, ठीक है। इसमें हमारा डिस, डिस्प्ले आने लगा। दूसरा एक और दोनों को ही हम चेक करके दिखाएंगे। इस बोर्ड में क्या हो रहा था, इस बोर्ड में एट थ्री फोर जीरो पे भी रजिस्टर पे जो रजिस्टर है, इस रजिस्टर पे भी वोल्टेज नहीं आ रहा था। देखें एट थ्री फोर जीरो यहाँ पे अगर आप देखेंगे एट थ्री फोर जीरो पे वोल्टेज नहीं आ रहा है। और ये वोल्टेज कब आता है, जब आप स्क्रीन कनेक्ट करते हैं। अब ये नहीं आ रहा तब क्या कर सकते हैं भाई, एक और एक आईसी दिया हुआ देखिए यू तिरासी चालीस, ये नहीं लगी होती जनरली। अगर आप देखेंगे ध्यान से बोर्ड पे, ये वाला वो पोर्शन है जो यू तिरासी चालीस का है, तो ठीक है। अब यू, यू तिरासी चालीस पे भी अगर ये नहीं लगा हुआ है और आपका आ, जो है सिग्नल स्क्रीन से जो D P I N T S D P का नहीं वोल्टेज आ रहा है, तो आप क्या कर सकते हो, पाँच और चार को डायरेक्ट कर सकते हो। अब यहाँ पे direct three point three volt हो जाएगा। देखिए इसको हमने क्या किया, सीधे सीधे पाँच और चार को डायरेक्ट कर दिया। क्या कर दिया, पाँच और चार को डायरेक्ट कर दिया, तो यहाँ वोल्टेज तो आना शुरू हो गया, लेकिन उसके बावजूद ये enable सिग्नल SOC से नहीं आ रहे थे।
क्लियर। तो अब यहाँ पे हमने क्या किया, अगर नहीं आ रहे थे तो सीधे सीधे अगर आप देख पा रहे होंगे तो हमने क्या किया, सीधे इस लॉजिक गेट में आठ नंबर जो वी सी सी की पिन होती आठ, सात और तीन, चूंकि यहाँ थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट है और लॉजिक गेट का आउटपुट भी हाई वोल्टेज यहाँ थ्री पॉइंट थ्री ही है, तो आठ सात तीन को डायरेक्ट जंपर कर दिया। क्या कर दिया? डायरेक्ट जंपर कर दिया। देखिए यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे आठ सात तीन को डायरेक्ट जंपर कर दिया। इस जंपर करने के बावजूद अगर ये टीकॉन का स्विच कन्वर्जन नहीं हो रहा है तो आप क्या कर सकते हैं, इसको भी एस जीरो को डायरेक्ट इसके आउटपुट से कनेक्ट कर सकते हैं। अब देखिए यहीं पे हमने नीचे किया हुआ है, ये अगर आप देख पा रहे होंगे ये है थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट, यहाँ पे आ, ये रहा, यहाँ नीचे देखिए यहाँ पे है three point three volt S zero, three point three volt S zero है यहाँ पे, three point three volt S zero आप देख पा रहे हैं, ठीक है। यहाँ देखिए थ्री पॉइंट थ्री है और इसका आउटपुट पिन नंबर दो है, तो यहाँ इस रजिस्टर पे, तो अब आप देख पा रहे होंगे मदरबोर्ड पे यहाँ से यहाँ एक जंपर कर दिया, तीन वोल्ट एस जीरो को तीन वोल्ट ई डी पी पे कन्वर्ट करा दिया, यहाँ पे इसको डायरेक्ट कर दिया, ये तीन वोल्ट हो गया। और ऐसे ही हमने डायरेक्ट कर दिया पाँच वोल्ट को, यहाँ देख कर देख पा रहे होंगे पाँच वोल्ट नीचे अगर आप देखेंगे यहीं पे ये पाँच वोल्ट का पाँच volt S zero L C D है सिग्नल। इस पाँच वोल्ट को भी हमने डायरेक्ट कर दिया, इस कॉइल पे कनेक्ट करना हमें पाँच वोल्ट जाना चाहिए। तो देखिए इसको डायरेक्ट करने के लिए भी हमने क्या किया है, देखिए यहाँ से इसको ड्रिल करके यहाँ पे वोल्टेज है, यहाँ से जंपर उठा करके इस करंट सेंसिंग रजिस्टर्स जो लगे होते हैं यहाँ पे हमने डायरेक्ट जंपर कर दिया। अब इस पे दोनों ही बोर्ड पे आपको देखने को मिलेगा लाइट्स, दोनों ही बोर्ड पे देना, दोनों पे ही। एक्चुअली इसमें डिम डिस्प्ले जनरली दिखाता नहीं है, पंद्रह जीरो दो में किसी किसी बोर्ड में दिखा सकता है। अब एक और चीज़ आप देखेंगे, ये फोर चिप का है यानी दो हज़ार पंद्रह का है, इस पे भी फोर चिप ही है, लेकिन ये ये बोर्ड फोर इसमें दो हज़ार तेरह में भी आता है, दो हज़ार पंद्रह का भी है। तो आपको पैनल भी ध्यान से चेक करना होगा, क्योंकि अगर पैनल तेरह और पंद्रह ऊपर नीचे अगर आप इंटरचेंज करते हैं तो एस एस डी लगाने के बाद जब विंडो इंस्टॉल हो जाता है तब डिस्प्ले दिखाता है। यहाँ पे हमने SOC को पूर्ण रूप से बाईपास कर दिया। जो सिग्नल स्क्रीन की backlight जलाने के लिए जो सिग्नल्स होते हैं उसको फुल्ली इंडिपेंडेंट कर दिया SOC से। किससे?
S
SOC independent कर दिया, SOC का इसमें रोल ही खत्म कर दिया पूरा।
इस कॉयल पे जो स्क्रीन कनेक्टर के पास जो कॉयल्स होती हैं उस पर तीन बोल्ट, और जैसे ये पैनल है, अब देखिए यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे पाँच बोल्ट आनी चाहिए, और यहाँ पे ई डी पी आर जो थ्री बोल्ट है देख पा रहे हैं, ये तीन बोल्ट है ना, three point three H B E D P switch, ठीक है। ये अगर आप चेक करेंगे ये कहाँ जा रहा है, कॉपी, देखिए इस रजिस्टर से होते हुए पिन नंबर पाँच, थोड़ा और बड़ा करता हूँ, यहाँ पे ये इस रजिस्टर से होते हुए पिन नंबर पाँच, पिन नंबर पाँच पे तीन बोल्ट आना चाहिए, ठीक है, पिन नंबर पाँच पर, और यहाँ नीचे ये पाँच बोल्ट आना चाहिए, इस कॉयल से होते हुए आना चाहिए पाँच बोल्ट, यहाँ अट्ठाईस, उनतीस और तीस पे पाँच बोल्ट की सप्लाई आनी चाहिए। और यहाँ पे पिन नंबर है backlight, यहाँ पे अगर कन्वर्जन बूस्ट नहीं होगा तो बारह बोल्ट, अगर बूस्ट हो जाएगा तो अड़तीस से चालीस बोल्ट आएगा। और आपका देखिए यहाँ पे कंप्लीट लाइट्स आ रही है, ठीक है। एक तो ये बोर्ड हो गया, देखा है पूरा बाईपास किया, दो बोर्ड थे, दोनों को ही हमने एक में आधा बाईपास किया है स्क्रीन का, दूसरे में पूर्ण रूप से बाईपास कर दिया। संभवतः backlight से रिलेटेड पंद्रह जीरो दो में इससे बाहर की प्रॉब्लम्स नहीं आती। अगर इतना कॉन्सेप्ट आपका क्लियर है तो वन फाइव जीरो टू का backlight का कंप्लीट Solution आप निकाल सकते हैं। आपको ये चीज़ है, मेन चीज़ है कि स्क्रीन लगाते ही ढाई वोल्ट बन जाती है, two point four volt नौ नंबर पिन पे, तब तो SOC जवाब देने लगता है। अगर जवाब नहीं भी दे रहा है तो आप बाकी तीन वोल्ट पाँच वोल्ट को भी बाईपास कर सकते हैं। यहाँ पे भी आ गया क्वेश्चन मार्क फोल्डर आ रहा है, कोई बात नहीं। सो, दोनों ही देखा आपने कि दोनों ही मदरबोर्ड में पहले क्या होता है जनरली किसका, अगर आपका चौदह छाछठ होता है या अदर मदरबोर्ड्स होते हैं उसमें backlight की पावर नहीं बनती है तो डिम डिस्प्ले आता है, लेकिन इस retina model one five zero two में डिम डिस्प्ले कई बार नहीं शो करता है। ओके, ऐसे केस में, लेकिन कैप्स लॉक ऑन ऑफ अगर आप करते हैं तो वहाँ डिस्प्ले शो कर रहा होता है। डी एस ओ से बायोस का पिन नंबर एक चेक करेंगे, डिस्प्ले शो कर रहा होगा।
लेकिन स्क्रीन पे नहीं। और backlight से रिलेटेड कोई भी सिग्नल enable नहीं हो रहा होता है SOC से। इसे कई बार हम लोगों ने बायोस प्रोग्राम करके भी रिजॉल्व किया है। अगर बायोस प्रोग्राम करते हैं, कई बार ऐसा होता है कि ये सिग्नल जनरेट होने लगते हैं, लेकिन उसके बावजूद नहीं होता है, तो आप SOC को फ्री कर सकते हैं, बाईपास कर सकते हैं backlight enable करने में। तो उसके लिए तीन वोल्ट पाँच वोल्ट की पावर को डायरेक्ट कर देना होता है और बारह वोल्ट की पावर को बूस्ट कराना है तो उसको भी आप डायरेक्ट कर सकते हैं। Enable सिग्नल क्रिएट करेंगे तो बारह वोल्ट को डायरेक्ट नहीं करना पड़ेगा, बूस्ट नहीं करना पड़ेगा, बूस्ट करेंगे क्योंकि तीन लॉजिक गेट्स जो बताया उसको तो आपको आपका सीधे सीधे लॉजिक गेट है इसमें, इस लॉजिक गेट को आप डायरेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। अब आठ सात तीन इसकी आउटपुट्स पीने हैं, आठ नंबर तो वी सी सी है, सात और तीन आउटपुट्स हैं, इनको डायरेक्ट तीन वोल्ट से ऐड कर देंगे तो enable सिग्नल्स भी जनरेट हो जाएगा। सो, ठीक इसी प्रकार से चौदह छाछठ से रिलेटेड भी हमने कई सारे वीडियोस बनाई हैं और हम लोग बाईपास उसे भी कर सकते हैं। इवन हम लोग अभी सी टाइप्स के मदरबोर्ड में भी डीम डिस्प्ले से रिलेटेड काफ़ी प्रॉब्लम आती है, उसको भी सॉल्व करना सीखा हमने। सो, इस तरीके की और भी बहुत सारी इंटरेस्टिंग केस स्टडी के लिए आप हमारे चैनल पे बने बने रहिए। अगर चैनल पे नए हैं तो फटाफट सब्सक्राइब करिए और यदि मैकबुक से रिलेटेड ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो फटाफट अपने आप को इनरोल करिए। सो इनरोलमेंट के लिए आप मुझे डायरेक्ट व्हाट्सएप कर सकते हैं double eight double zero four two eight zero double one. So once again अगर ये केस स्टडी आपको अच्छा लगा है तो इसको लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करना ना भूलिए। Once again thank you for watching my video. Have a nice day. जय हिंद, बाय बाय।